मेरा नाम नरिंदर सिंग है मेरा सवाल यह है कि बिना पड़े परीक्षा में कैसे पास हुआ जाए बिना पड़े परीक्षा में कैसे पास हुआ जाए? मेरी कामना और मेरा आशिर्वाद ये मेरी कामना और मेरा आशिर्वाद है कि आप पास ना हो क्योंकि जब आप कहते हैं कि बिना पड़े परीक्षा में कैसे पास हुआ जाए? तो आप कह रहे हैं कि किसी भी चीज के बारे में कुछ भी जाने बिना सर्टिफिकेट कैसे हासिल किया जाए? तो अगर आप एक डॉक्टर बन गए, जो चीज आपको जाननी चाहिए उसे जाने बिना, आप पास हो गए और एक डॉक्टर बन गए, तो हम नहीं जानते कि आप कितनी जाने लेंगे? बिना पढ़े या ज़रूरी चीज़ें जाने बिना, अगर आप एक इंजिनियर बन गए, तो आप कोलकाता वाला पुल बनाएंगे. इससे पहले कि उस पुल से कोई पार हो, वो लोगों के सिर पर डह जाता है और जाने ले लेता है. हम नहीं जानते कि आप कौन सी दूसरी तबाहिमा चाएंगे. अभी आपके साथ बस सितना हुआ है, कि आपने अपने हैंकार को ताकत दी है और अपनी इच्छाएं बढ़ा लिएं. नहीं, आपको करना ये चाहिए कि आप अपनी बुद्धि मत्ता को ताकत दें और अपनी क्षमताएं बढ़ाएं. आपको यही करना चाहिए. शिक्षा का यही मकसद है, जीवन का यही मकसद है. मगर अफसोस की बात है कि आपको लगता है कि शिक्षा का मकसद सिर्फ परीक्षाएं पास करना है शिक्षा का मतलब परीक्षाएं पास करना नहीं है शिक्षा का मतलब है सीखना लगता है दुनिया इस बात को भूल गई है तो जो लोग परिक्षाओं में पास होना चाहते हैं, बिना पड़े जो लोग जीतना चाहते हैं, खेल खेले बिना जो लोग उन कारेओं का श्रेय पाना चाहते हैं, जो उन्होंने किये ही नहीं ऐसे लोगों को एक चीज हासल होगी वो जीए बिना ही मर जाएंगे क्योंकि अगर आप जीना चाहते हैं तो आपको शामिल होना होगा, आपको अपने विवेक और अपनी क्षमता को सशक्त करना होगा। कुछंता के अनुसार सबसे अच्छे तरीके से करना, इसी में संतोश है, इसी में खुशी है, इसी में जीवन है। बिना पड़े परीक्षा पास करना, बिना खेले खेल जीतना, बिना योग्यता के श्रे मिलना, इसमें सिर्फ एहम संतुष्ट होता है. क्योंकि आप बस अपने आसपास के असफल लोगों को देख कर, खुद को थोड़ा बेहतर महसूस करते हैं. जैसा मैंने कहा, निश्चित रूप से आप जीए बिना ही मर जाएंगे. अगर आपको लगता है, कि बिना पढ़े पास होना सफलता है, तो निश्चित रूप से बिना जीए मर जाना, तो बहुत बड़ी सफलता होगी, और आप सफल हो जाएंगे. नरेंदर सिंग, दोनी? और मोधी? नहीं, ये तो हर चीज के चैंपियन है. जो इनसान बिना पढ़े परीक्षा में पास होना चाता है, वो हर चीज में चैंपियन है. अगर आप हर चीज में चैंपियन है, तो इसका मतलब है कि आपका दिमाग खिसका हुआ है. अगर आप किसी एक चीज में चैंपियन है उस एक चीज में चैंपियन बनने के लिए जबरदस्ट कोशिश करनी होती है आप हर चीज में चैंपियन है क्योंकि आपका दिमाग खिसका हुआ है और जब आप हर चीज के चैंपियन बन जाते है तो इसका मतलब ये है कि आपको कुछ भी करना नहीं आता आपको कुछ भी करना नहीं आता ये मेरी कामना और आशिरवाद है कि जो लोग नहीं पढ़ते उन्हें फेल हो जाना चाहिए जो लोग नहीं जानते कि कैसे खेला जाए उन्हें हार जाना चाहिए जो योग्य नहीं है उन्हें इस दुनिया में सम्मान नहीं मिलना चाहिए यही मेरी कामना है यही मेरा आशिरवाद है तो आप बस गलत आदमी के पास आ गए ऐसे लोग भी हैं जो आपको आशिरवाद देंगे कि चिंता मत करो, पढ़ाई मत करो मेरा आशिरवाद तुमारे साथ है, तुम पास हो जाओगे मैं उन लोगों में से नहीं हूँ आप बस गलत जगा आ गए है वट? हर चीज के चैंपियन? अगर आप इसके लिए ना करें तो अच्छा है अगर आप हर चीज के चैंपियन बनना चाहते हैं तो जीवन आपको रास्ते पर ले आएगा अगर आप फेल हो जाते हैं तो यह अच्छी बात है कम से कम आप इतना तो जान जाते हैं कि आप अगला कदम उठाने के काबिल नहीं है अगर आप खेल में हार जाते हैं तो आप जान जाते हैं कि आप उतना अच्छा नहीं खेलते आया ना हार का यही मकसद है पास या फेल होने का यही मकसद है ये जानना कि मैं आगला कदम बढ़ाने के लिए तैयार हूँ या नहीं दुनिया को मूर्ख बनाना नहीं आप दुनिया को मूर्ख बना सकते हैं लेकिन समस्या ये है कि आप इतने एक्सपर्ट बन जाएंगे कि आप खुद को ही मूर्ख बना देंगे यही सबसे बड़ी समस्या है उन नामों के पीछे काफी मेहनद छुपी है इस बात को यहीं खत्म करते हैं वरना मैं और बुरी बाते बोलूगा क्योंकि मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं जो बिना पड़े पास हो जाते हैं दोत्तततततततत बाते हैं